हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कहा कि सर अब एग्ज़ाम में मात्र और मात्र सैंतीस दिन बचे हुए, तो कैसे पढ़ाई करें, समझ में नहीं आ रहा है। कभी मैथ्स पढ़ते हैं तो लगता है फिजिक्स पढ़े, कभी फिजिक्स पढ़ते हैं तो लगता है केमिस्ट्री पढ़े, कभी लगता है इंग्लिश पढ़े। तो how to manage all subject, कैसे मैनेज करें? तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके लिए पूरा रूटीन लेकर के आया हूँ, कैसे रूटीन आपको फॉलो करना है जिससे आप एग्जाम में 400 प्लस मार्क्स ला सकते हैं, आपको कोई नहीं रोक सकता। अगर इस रूटीन से आप पढ़ते हैं तो मेनली बच्चे जब पढ़ने बैठते हैं, फिजिक्स पढ़ने बैठते हैं तो उनको केमिस्ट्री लगता है पढ़े, और जब केमिस्ट्री पढ़ते तो लगता है कि इंग्लिश पढ़े, तो आखिर पढ़े क्या? तो देखिए वैसे पढ़ाई का एक्चुअल में रूटीन नहीं होता, लेकिन अभी आपको रूटीन फॉलो करना पड़ेगा बिकॉज आपका लास्ट टाइम है, और लास्ट टाइम यदि आप रूटीन फॉलो नहीं करते हैं तो क्या होता है, आपका पढ़ाई उस हिसाब से नहीं हो पाती है, ठीक है। इसलिए मेरे डियर सबसे पहले आपको यह ध्यान देना है कि अभी लास्ट टाइम है और मात्र और मात्र आपके पास थर्टी सेवन डेज है एग्जाम के लिए, मात्र और मात्र सैंतीस दिन है, और सैंतीस दिन में आपको कैसे मैनेज करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ट्वेंटी फोर आवर का आपका रूटीन क्या होना चाहिए। सबसे पहले देखिए बहुत बड़ी स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, जगते हैं आठ बजे, कोई दस बजे, कोई बारह बजे। तो इस आदत को छोड़ दीजिएगा सैंतीस दिन तक यदि आपको कुछ अच्छा करना है तब। सबसे पहले तो आपको चार एम में जगना है, मतलब एक अच्छे स्टूडेंट का जो लक्षण होता है चार एम में आप जग जाइए, यानी कि चार बजे सुबह जग जाइए। अगला देखिए आपको क्या करना है, चार बजे से आधा घंटा आपको फ्रेश होने में लगेंगे, आप बाथरूम वगैरह जाएंगे, इधर उधर जो भी है, एक दो, दो चार मिनट बाहर भी निकल गए, टहल वहल लिए। आधा घंटा ऐसा कि आपको नींद नहीं आए, क्योंकि जैसे चार बजे गए तो आपको नींद लगने लगेगा, तो उस नींद को छुड़ाने के लिए थोड़ा टहल लिए बाहर में, दो चार पाँच मिनट दस मिनट बाथरूम वगैरह चले गए, आधा घंटा उसमें खत्म कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है मेरे डियर, चार तीस से मतलब चार साढ़े चार एम से लेकर साढ़े छः एम तक सबसे फर्स्ट आपको इंग्लिश पढ़ना है। अब कहिएगा सर सबसे पहले आप सुबह इंग्लिश ही क्यों दे रहे हैं, बट देखिए हम लोग चूंकि इंडियन है और भारतीय लोगों का अक्सर इंग्लिश कमजोर होता है, बिकॉज हम लोग बचपन से क्या करते हैं हिंदी पढ़ते हैं, तो हम लोग को इंग्लिश उतना याद नहीं होता। इसलिए अगर सुबह के टाइम में यदि हम इंग्लिश को पढ़ेंगे तो ज़्यादातर याद होने के चांसेस रहता है और ज़्यादा से ज़्यादा हम अच्छा कर सकते हैं। इसलिए सुबह सबसे पहले जो आप जगिएगा साढ़े चार से साढ़े छः तक आपको इंग्लिश पढ़ना है, और इंग्लिश आपका हंड्रेड मार्क्स का आपको ये भी पता है, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, साढ़े चार से साढ़े छः तक पढ़ लेना है, ठीक है। सबसे पहला तो ये चीज़ हो गया, अब आपने क्लियर समझ लिया है। अब चलिए अगला काम को हम लोग करते हैं। आ, आपने दो घंटा इंग्लिश पढ़ लिया, इंग्लिश का टेंशन खत्म है आज के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, फिर आधा घंटा का गैपिंग लेना है। आधा घंटा में आपको जैसे लगे मन फ्रेश, थोड़ा बाहर ही चले जाइए, किसी से इधर उधर जो भी लगे गाना सुनना है सुन लीजिए, जल्दी मंदी जो भी आपको करना है कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद मतलब मोबाइल चलाना है, गाना वाना सुनना है तो सुन लीजिए हल्का फुल्का, ज़्यादा आपको इंस्टा फेसबुक ट्विटर पे नहीं जाना है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। इंस्टा फेसबुक ट्विटर एकदम छोड़ ही दीजिए अभी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, फिर जो सात एम, आधा घंटा गैपिंग के बाद सात एम से लेकर के आठ एम तक आप क्या करिए मेरे दोस्त, हिंदी पढ़ लीजिए। अब कहिएगा सर हिंदी के लिए डेढ़ घंटा टाइम, बिल्कुल रेगुलर आपको पढ़ना चाहिए हिंदी, क्योंकि देखिए हिंदी भी आपका एक सौ नंबर का, एक सौ नंबर का मैथ भी है। आपको बता दें कि कहानी का तो आप ऑब्जेक्टिव बना लीजिएगा, लेकिन व्याकरण सब में आपको याद करना पड़ेगा, समास संधि ये सब देखना पड़ेगा, बहुत सारा चीज, तो उसके लिए डेढ़ घंटा टाइम चाहिए। और बुक को भी, बुक का भी बहुत सारा राइटर का नेम है, उसका जन्मदिन है, बहुत सारा चीज आपको याद करना पड़ता है। तो ये डेढ़ घंटा इसके लिए हमने निकाल लिया, दो घंटा इसके लिए और डेढ़ घंटा इसके लिए। एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ना ही होगा आपको। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, और नहीं पढ़ेंगे हिंदी, लेकिन गलत हो जाएगा, फिर आप नहीं अच्छा कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज होगी आपको, ये कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला क्या करना है, साढ़े आठ बजे से लेकर या ग्यारह बजे तक, यानी कि अढ़ाई घंटा का जो टाइमिंग होता है, ईटिंग करिए, फ्रेश होइए, नहाइए धोइए, जो करना आपको कर लीजिए। अढ़ाई घंटा का टाइम है, खाना पीना खाइए, पूरा मस्ती करिए, एकदम पूरा, समझ रहे हैं मतलब क्या कि अढ़ाई घंटा का टाइम है मेरे डियर इसके बीच में आपके पास, ठीक है। अढ़ाई घंटा में आप जो कर सकते हैं, खेलिए, खेल खेलना तो समय नहीं है, खाना पीना खाना है, थोड़ा बहुत मोबाइल वोबाइल सुनना है, थोड़ा गाना वाना सुन लिए हल्का फुल्का, बस काफी है। अढ़ाई घंटा में आपका माइंड फ्री हो जाएगा, पूरा फ्रेश हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, ठीक है ना, जब आपका बच जाएगा ग्यारह, ग्यारह बजे से लेकर के दो बजे तक, जिस बच्चे का मैथ है तो मैथ पढ़ना है, अदर जिसका है अदर चीज पढ़ना है, लेकिन कोशिश करना है ग्यारह से लेकर के दो बजे तक जो तीन घंटा का टाइम आपको दे रहे हैं, जो चीज आप हाथ से लिख करके बनाने वाला चीज को देखिएगा, क्योंकि देखिए मैथ हमने इसलिए कहा क्योंकि मैथ में क्या होता है, अगर आप मैथ बनाने लगोगे ना तो आपका माइंड इधर उधर नहीं भटकेगा यदि आपका मैथ बनने लगेगा, ठीक है। तो याद करने वाला चीज उस समय उतना याद नहीं होगा, लेकिन मैथ आप इजिली बना सकते हैं। इसीलिए तीन घंटा का जो टाइमिंग है मैथ बनाइए, या जो न्यूमेरिकल बनाना चाहते हैं इधर उधर तो न्यूमेरिकल भी बना सकते हैं, फिजिक्स वगैरह का कोई न्यूमेरिकल बनाते हैं ये वो, या फिर अदर आर्ट्स का भी कोई सब्जेक्ट है, आर्ट्स वाले हैं तो आर्ट्स का काम करिए अपना, या कॉमर्स में भी न्यूमेरिकल है उस टाइप का, मैथ टाइप का, तो वो चीज़ आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका कब करना है, ग्यारह से दो, ये तीन घंटा का जो टाइमिंग है महज, ठीक है। जिसका मैथ है तो मैथ करिए, ठीक है। तो ये चीज़ तो आपका क्लियर है यहाँ तक। अब देखिए क्या करना है, तीन घंटा जब आपने मैथ्स वगैरह जो भी बनाना बना लिया, ठीक है ना, उसके बाद क्या करना है आपको, फिर से एक घंटा का रेस्ट चाहिए, मात्र एक घंटा का रेस्ट आप करिए। स्लीप करना है या अदर सोना है थोड़ा बहुत तो आधा घंटा एक घंटा आराम कर लीजिए इससे, ठीक है, हल्का फुल्का, ताकि आपको दिक्कत ना हो एक घंटा के लिए मात्र, ठीक है। या आप नहीं भी सोना चाहते तो गाना वगैरह सुनना चाहते हैं या जो भी है आप सुन सकते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया आपका। फिर क्या करना है, थ्री पी एम से लेकर के पाँच पी एम, यानी कि शाम के तीन बजे से लेकर के पाँच बजे तक टेस्ट योर सेल्फ। आप जितना पढ़ते हैं अपने आप को टेस्ट करना है। कहीं पर मॉडल पेपर ले लिए, क्वेश्चन बना करके देख रहे हैं हमसे बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कहीं पर जा करके मतलब जो है क्या कहते हैं मॉडल पेपर से देख रहे हैं बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कहीं पर क्वेश्चन है बैंक से हमसे क्वेश्चन बन रहा है कि नहीं बन रहा है, मतलब टेस्ट करना है अपने आप को, टेस्ट योर सेल्फ बहुत जरूरी है। ये दो घंटा रेगुलर होना चाहिए आपके साथ, ठीक है। टेस्ट योर सेल्फ अपने आप को, ये बहुत जरूरी है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है। टेस्ट अगर नहीं करिएगा, हम कितना जान रहे हैं, कितना क्वेश्चन हम बना पा रहे हैं, सही बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं, टेस्ट करना है। ऑब्जेक्टिव का टेस्ट कर लिए, या आप यूट्यूब पर या कहीं पर, मतलब जो आपको लगे उचित, ठीक है, आप टेस्ट कर सकते हैं अपने आप को। ये हो गया। उसके बाद देखिए पाँच पी एम से लेकर के सात पी एम तक, ठीक है, दो घंटा का महज जो आपके पास टाइम है, वॉकिंग, प्लेइंग, अदर जो आपको करना है कर सकते हैं आप, ठीक है। वॉकिंग करिए अपना, जो भी करिए अपना, ठीक है ना, इस टाइम में आपको पता है, ठीक है ना, या नाश्ता पानी थोड़ा बहुत, बहुत मतलब उसमें हम कितना चीज़ बोले तो हम बोल ही दिए, समझिए, तो आपके पास दो घंटा का टाइम है, जो कर सकते हैं आप, ठीक है। वॉकिंग, प्लेइंग, दोस्तों से बातचीत, ताकि माइंड आपका पूरा रिफ्रेश हो जाए, पूरी तरह से रिफ्रेश हो जाए, ऐसा कुछ करना है आपको, ठीक है। बस ये चीज़ हो गया कब, पाँच से लेकर के सात बजे तक, ठीक है। अब सात बजे से आपको क्या करना है, सात बजे से साढ़े नौ बजे तक आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों ही पढ़ना है, ठीक है ना। आधा आधा टाइम दोनों को दे दीजिए, या कभी लगे देखिए जैसे अढ़ाई घंटा का टाइम है, कभी डेढ़ घंटा फिजिक्स पढ़ लिया, एक घंटा केमिस्ट्री पढ़े, किसी दिन डेढ़ घंटा फिजिक्स, किसी दिन अढ़ाई घंटा में दोनों आपको मैनेज करना है, ठीक है। ये कब करना है, सात बजे रात से साढ़े नौ बजे रात तक ये आपको पढ़ना है फिजिक्स और केमिस्ट्री, ठीक है। आप कहिएगा सर मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं तो बायोलॉजी होगा, बायोलॉजी पढ़ना है, जो भी चीज़ है आपका वो चीज़ पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं। किसी का हिस्ट्री इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री इकोनॉमिक्स पढ़िए, आपका कॉमर्स का सब्जेक्ट है तो कॉमर्स का इंटरप्रीनियरशिप है तो उसको पढ़िए, जो भी आपका हो, ठीक है ना। लेकिन ये दो कॉलम तो सबको फॉलो करना पड़ेगा, इंग्लिश और हिंदी का, ये तो सेम टाइम में ही पढ़ना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, फिर साढ़े नौ बजे के बाद आधा घंटा खाना पीना खाने में रेस्ट लगने में लगेगा। दस बजे एकदम सो जाइए, दस से लेकर के चार बजे तक स्लीपिंग मतलब स्लीपिंग, ठीक है। दस से लेकर के चार, छः घंटा एकदम आराम से सो जाइए, उससे कम भी नहीं सोना, कम सोइएगा तो भी तबीयत आपका खराब हो सकता है। उसके बाद आराम से आप क्या करिए, सो जाइए, ठीक है। फिर सो जाइए, नींद लीजिए, फिर जगिए चार बजे, चार यहाँ हो गया, चार बजे जगिए और फिर वही रूटीन करिए। मतलब इस तरह से यदि आप पढ़ते हैं तो डेफिनेटली है कि आप फोर हंड्रेड प्लस कर सकते हैं, फोर हंड्रेड फिफ्टी भी कर सकते हैं, कोई आपको नहीं रोक सकता है, क्योंकि सैंतीस दिन है मेरे भाई, और सैंतीस दिन में आप यदि रूटीन फॉलो नहीं करते हैं तो फिर आपके साथ वही होने लगेगा, किस कब फिजिक्स पढ़ें, कब केमिस्ट्री पढ़ें, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और थोड़ा शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।